भारतीय रिजर्व बैंक ने गुरुवार को वित्त वर्ष 2023-24 की पहली मौद्रिक नीति की घोषणा की और पहली मौद्रिक नीति में पिछले एक साल से चले आ रहे ट्रेंड पर रोक लगाई है। पिछले साल मई से रिजर्व बैंक लगातार रेपो रेट में बढ़ोतरी कर रहा था, लेकिन इस बार रेपो रेट में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। दर को 6.5 फीसद पर बरकरार रखा गया। जैसे मैंने आपसे कहा कि पूरी उम्मीद थी, बाजार ये माने बैठा था, विशेषज्ञ ये माने बैठे थे कि 25 बेसिस पॉइंट की तो बढ़ोतरी होगी ही होगी, लेकिन उससे ऐसा आरबीआई ने नहीं किया, उससे पीछे हटे और इस बार ही उसको पॉज कर दिया। पॉलिसी की कुछ और बातें आपको बताएं कि आरबीआई ने वित्त वर्ष 23-24 के लिए अपने ग्रोथ अनुमान में बढ़ोतरी की है। हालांकि बड़ी बढ़ोतरी नहीं है, लेकिन इसको 6.5 फीसद कर दिया गया है। फरवरी की पॉलिसी में ये 6.4 फीसद था। महंगाई को लेकर अपने अनुमान में बदलाव किया गया है। 23-24 के लिए अब जो औसत रिटेल महंगाई है वो 5.2 फीसद आंकी गई है। फरवरी में ये 5.3 फीसद आंकी गई थी, यानी ग्रोथ का टारगेट 100 बेसिस पॉइंट बढ़ाया है, महंगाई का टारगेट 100 बेसिस पॉइंट कम किया है। तभी आप इस फैसले को जस्टिफाई कर सकते हैं कि हाँ, अब आप रेपो रेट को रोक रहे हैं। बैंक ने अपने इस अनुमान के लिए, जो महंगाई का अनुमान है उसके लिए ये माना है कि मानसून सामान्य रहेगा, कच्चे तेल का औसत भाव पिचासी डॉलर रहेगा। आरबीआई ने यह भी कहा है कि रबी फसल में हुई बेमौसम बरसात का असर अभी पता नहीं चला है, आने वाले दिनों में हो सकता है पता चले, और आने वाले दिनों में दूध की कीमतें ऊपरी स्तर पर बनी रह सकती हैं, ये आरबीआई ने माना है। कच्चे तेल को लेकर एक और कमेंट है। कच्चे तेल को लेकर ये कहा है कि अनिश्चितता बनी रहेगी, हालांकि पिचासी डॉलर भाव माना है औसत, जो पिछली पॉलिसी में इससे 10 डॉलर ऊपर था, पिचानवे डॉलर था, उसको अब घटाकर पिचासी डॉलर कर दिया है। यानी कि आरबीआई ये मान रहा है कि कच्चे तेल में ये जो तेजी है ये लंबी नहीं चलेगी, टिकाऊ नहीं होगी, ये पॉलिसी स्टेटमेंट कहता है। चलिए अब इस पॉलिसी स्टेटमेंट की एक एक करके परत उतारते हैं। पहली बात सर, अचानक ऐसा क्यों लगने लगा आरबीआई को कि अब महंगाई काबू में है और रेपो रेट को नहीं बढ़ाया?
आरबीआई के का ये फैसला इसलिए सरप्राइज और चौंकाने वाला है। महंगाई काबू में है और आरबीआई को ये ऐसा क्यों करना पड़ा इस समय 25 बेसिस पॉइंट की आ, आ, की बढ़ोतरी को रोकना क्यों पड़ा, जबकि वित्त मंत्रालय की तरफ से भी कल परसों में संकेत दिए गए थे कि महंगाई बड़ी चुनौती और पहली चुनौती है। इसकी वजह हम आगे समझने की कोशिश करेंगे। पहली चीज़ है कि आरबीआई जिस लक्ष्य को आपके सामने रख रहा है, देश के सामने रख रहा है या बता रहा है कि अगले साल महंगाई कम होगी, उसमें की वास्तविकता कितनी है इस पर रखना ज़रूरी है, क्योंकि आरबीआई की अपनी ही रिपोर्ट्स के भीतर और आरबीआई की इससे पिछले की रिपोर्ट के भीतर इस बात का पूरा संकेत है कि आने आने वाले महीनों में भारत में महंगाई बढ़ेगी। दूसरी चीज़ महत्वपूर्ण ये है कि आरबीआई का यह फैसला कई लोगों को चौंकाने वाला था और दुनिया इसलिए चौंकाने वाला था कि आरबीआई पिछले एक साल के दौरान महंगाई नियंत्रण करने के अपने लक्ष्य हासिल नहीं कर सका, असफल हुआ और उस असफलता पर उसने सरकार को एक चिट्ठी भी भेजी। अभी हाल में पिछले महीने में भारत में भारत में महंगाई की दर, खुदरा महंगाई की दर आरबीआई के आ, का जो सहनीय स्तर था उससे और ज़्यादा ऊपर तो थी ही, और ज़्यादा ऊपर चली गई, छः दशमलव चार चार फीसदी हो गई, जो कि इससे पहले के महीने में कम थी। चार पांच बड़े फैक्टर्स भारत की महंगाई को बढ़ाने के लिए तैयार हैं और उस समय रिजर्व बैंक ने इस तरीके का आकलन पेश किया है जिसमें कि महंगाई कम होगी आने वाले में। बात थोड़ी गले नहीं उतरती, थोड़ी सी आपको एक चुटकी नमक के साथ लेनी होगी।
रिजर्व बैंक ने बड़ी अपनी पॉलिसी के डॉक्यूमेंट में कहा कि उसे पता नहीं कि मानसून का क्या होने वाला है। मौसम विभाग बगल में बैठा है जो बता रहा है कि जुलाई अगस्त सितंबर में भारत में एल नीनो का मानसून पर असर होगा। आ, ये सरकार के भीतर भी तैयारियां चल रही हैं कि गर्मी ज़्यादा होने वाली और उस तापमान का असर फसल पर होगा। रिजर्व बैंक ने उस ताप उस असर को क्यों एस्टिमेट नहीं किया महंगाई के आकलन में, कहना मुश्किल है, क्योंकि महंगाई के अगर आप क्वार्टरली आकलन देखें, तिमाही आधार पर आकलन देखें जो रिजर्व बैंक की पॉलिसी में आते हैं, उनमें कोई बड़ा बदलाव नहीं किया गया। अंतिम महंगाई का जो अंतिम तिमाही है इस साल की, जो दो हज़ार तेईस चौबीस की, उसमें 40 बेसिस पॉइंट की कमी का आकलन किया गया है, जबकि शायद अगर मानसून अच्छा नहीं हुआ तो महंगाई शायद अपने चरम पर होगी खरीफ की फसल के असर के कारण। तो यहाँ पर एक बड़ा मिसमैच, एक बड़ा असंगति दिखती है आरबीआई के आकलन में। तो पहली चीज़ तो खाद्य महंगाई जो दबाव में है, दूध को लेकर, अनाज की कीमतों को लेकर। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि रिजर्व बैंक ने पचासी डॉलर पर बैरल क्रूड की कीमत का आकलन किया, जबकि दुनिया में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ना शुरू हो गई। जैसा कि हम लोगों ने अपने पिछले दिनों के money central में चर्चा की थी कि जब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठी थी उसी समय ओपेक ने उत्पादन में कटौती का का फैसला लिया था, जिसका असर अब नब्बे और सौ डॉलर प्रति बैरल के आसपास तेल की तरफ जा रहा है है। तो इसका मतलब है कि ईंधन की महंगाई, एनर्जी की महंगाई और कच्चे तेल की महंगाई आने वाले समय में बनी रहेगी। इसके बाद भी रिजर्व बैंक ने अपने कच्चे तेल की महंगाई के आकलन को भी घटा दिया, उसे कंजर्वेटिवली नीचे कर दिया। यहाँ भी वास्तविक वास्तविकता से, मैक्रो पिक्चर से आरबीआई की की कमेंट्री में एक बड़ी असंगति दिखती है। दूसरी चीज। और तीसरा जो महत्वपूर्ण हिस्सा महंगाई के आकलन को लेकर दिखाई दे रहा है वो ये दिख रहा है कि ओवरऑल पूरे सिस्टम में लिक्विडिटी ठीक है। आरबीआई ये मान रहा है कि कि पूरे सिस्टम में लिक्विडिटी ठीक है, तरलता की स्थिति अच्छी है, उसके बाद भी महंगाई की चुनौती बनी हुई है। तो अगर आप पूरी पॉलिसी को भीतर से देखें तो पॉलिसी शायद इस पॉज को, इस 25 परसेंट की बढ़ोतरी को जस्टिफाई करने के लिए कुछ ऐसे आंकड़े लेकर आती है जिन आंकड़ों में आने वाले समय में फेरबदल होगा। ये होना तय है महंगाई के मोर्चे से, क्योंकि महंगाई को लेकर सरकार अब वो बात कह रही है जो रिजर्व बैंक कहता था।
होगा।
दिलचस्प बात है कि रिजर्व बैंक दिसंबर तक ये कह रहा था कि महंगाई को लेकर वो बहुत हकिश है, बहुत सारी चुनौतियां महंगाई को लेकर बनी हुई। अभी भी अगर आप आंकड़े देखिए, कोर इन्फ्लेशन का आंकड़ा देखिए, फूड इन्फ्लेशन का आंकड़ा देखिए, उसके भीतर चले जाइए, सर्विसेज इन्फ्लेशन का आंकड़ा देखिए, वो सब उसी जगह कायम है, महंगाई उतनी ही ताकत के साथ मौजूद है। लेकिन रिजर्व बैंक को ने इस जंग से अपना, महंगाई के खिलाफ इस जंग से अपना पैर पीछे खींच लिया है। और दुनिया में दो ऐसे बैंक हैं जिन्होंने सरप्राइजिंगली अपने यहाँ ब्याज दरों में बढ़ोतरी को पॉज किया है, बैंक ऑफ कनाडा और आरबीआई। इसके अलावा दुनिया के बाकी बैंक अभी महंगाई के मोर्चे पर डटे हुए हैं और महंगाई को कम करने की लड़ाई में लगे हुए हैं।
सर, अगर महंगाई के मोर्चे पर इतनी चिंताएं हैं, मानसून से लेकर फसल से लेकर दूध से लेकर, तो फिर ये पॉज किया क्यों गया? इसका इसके पीछे क्या डर था?
इसकी वजह कुछ दूसरी है। इसकी वजह हमारी और आपकी जेब की फिक्र नहीं है। शायद रिजर्व बैंक जनवरी फरवरी तक महंगाई इन्फ्लेशन और लोगों की आ, की महंगाई की अंतर्धारणा की संभावनाओं पर ज़्यादा चिंतित था, पर अब यहाँ चिंताएं बिल्कुल बदल चुकी हैं। चिंताएं इसलिए बदल चुकी हैं कि आ, इसका इसके बीज हमें मिलते हैं वित्त मंत्रालय के साथ बैंकों की पिछली बैठक में जो लगातार हुई और जिसमें बैंकों से वित्त मंत्रालय ने उनके कर्ज का हिसाब मांगा कि उन्होंने कितना निवेश सरकारी बॉन्ड में कर रखा है। शुभम, यहाँ एक और दिलचस्प असंगति दिखती है कि अगर बढ़ी हुई ब्याज दरों से परेशानी है अर्थव्यवस्था को तो भारत में क्रेडिट ऑफटेक इतने रिकॉर्ड स्तर पर क्यों है? पंद्रह फीसदी के आसपास की कर्ज की मांग बढ़ी हुई है, जिस पर चौंकना चाहिए, आश्चर्य होना चाहिए, क्योंकि इतने महंगे महंगे महंगी ब्याज दरों के बाद भी रेपो रेट साढ़े छः फीसदी से ऊपर है, उसके बाद भी भारत में कर्ज की मांग मौजूद है, उसमें कमी नहीं आई है, कर्ज की मांग लगातार बढ़ रही, थोड़ा बहुत मामूली कमी आई है। तो अगर आप बाजार और उद्योग की दृष्टि से देखें तो ऐसा नहीं लगता कि बड़ा बड़ा फर्क पड़ रहा था ब्याज दरें बढ़ने का पिछले आ, पिछले छः महीने, पिछले एक साल के भीतर। तो फर्क महंगे कर्ज से पड़ किसको रहा था? फर्क फर्क महंगे कर्ज से दो लोगों को पड़ रहा था, एक भारत के बैंक और दूसरी भारत की सरकार। बैंकों को इसलिए फर्क पड़ रहा था क्योंकि बैंकों ने सरकार के जिन बॉन्ड्स में, में निवेश कर रखा है उन पर यील्ड बढ़ने के कारण उनकी कीमत गिर रही है और हमने विस्तार से इस पर चर्चा की है money central में कि इसका असर उन्हें मार्क टू मार्केट लॉसेस के तौर पर उनकी बैलेंस शीट में दिखाई दे रहा है, जिसके लिए उनको प्रोविजनिंग करनी पड़ रही। दूसरी चीज़, सरकार जो कि सबसे ज़्यादा कर्ज लेती है उसके लिए आरबीआई का ब्याज की, की तरफ से ब्याज दर बढ़ने का मतलब होता है कि उसके बॉन्ड्स पर अगले बॉन्ड बोरोइंग कार्यक्रम पर ब्याज दर और बढ़ते जाना। अभी सरकार का जो ताज़ा बॉन्ड बोरोइंग कार्यक्रम खत्म हुआ उसमें साढ़े सात फीसदी, सात सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट के कर्ज पर की ब्याज दर पर कर्ज लिया गया है। शायद ऐसा लगता है कि जैसे अमेरिका की जो परिस्थिति है उस उससे आरबीआई ने सबक लिया है, उससे सहम गया है, क्योंकि आरबीआई को लग रहा है कि भारतीय बैंकों के को अगर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ बॉन्ड के के बिजनेस में तो बैंकों की की चुनौती बढ़ जाएगी और इसलिए मौजूदा परिस्थिति में ब्याज दरों में बढ़ोतरी रोकने की की कोशिश की गई, रोक और को रोक कर यह संकेत देने की कोशिश की गई है कि अर्थव्यवस्था में, में मौजूदा परिस्थिति में बैंकिंग के स्तर से और ब्याज दरों के स्तर से संकट ना आए। और यही वो पॉलिसी का चेंज है जिसमें आरबीआई ने अपना स्टांस चेंज नहीं किया है, बढ़ोतरी को पास कर दिया। यानी एक हाथ आरबीआई का एक कह रहा है कि हाँ महंगाई है, हम लड़ते रहेंगे, हम अभी पॉलिसी में में जो बाजार में पूंजी छोड़ रहे हैं उससे विड्रॉल की सिचुएशन में बने हैं, पर दूसरा हाथ उसके सामने आके खड़ा हो जाता है, लेकिन हम ब्याज दरें नहीं बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे।
नहीं बढ़ाएंगे,
अब ये दोनों चीज़ें दो अलग अलग तरीके की हैं जिन्हें आप अपने अपने तरह से पढ़ सकते हैं। बाजार इसी में कंफ्यूज था, इसलिए आज शेयर बाजार में, में आरबीआई के सरप्राइज पर कोई बहुत सरप्राइज चेंज नहीं दिखाई दिया।
नहीं आया।
बाजार में इस तरीके की प्रतिक्रिया नहीं आई जो बहुत उत्साहवर्धक होती, जिससे आप कह सकें कि बाजार ने आ, ने पॉलिसी को सैल्यूट किया है या इस पॉज को, को सैल्यूट किया है।
सर, अब बात आर्थिक विकास दर के लिए करें, आरबीआई की तरफ से जो आकलन आए हैं क्या संकेत दे रहे हैं आर्थिक विकास दर को लेकर?
आर्थिक विकास दर के आकलन पिछले साल जैसे ही है, थोड़ी सी बढ़ोतरी है। अगर आप क्वार्टरली आधार पर देखें तो उसी जगह बने हुए हैं। आर्थिक विकास दर के आकलन महंगाई और ब्याज दरों की जो ये पूरी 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 पूरा त्रिगुट है, ये जो जो पूरा ट्रायंगल है, इसमें एक चीज़ भीतर से समझ में आती है शुभम कि कहीं ना कहीं आरबीआई की कोशिश है कि भारतीय अर्थव्यवस्था को स्टैगफ्लेशन की तरफ जाने से बचाया जाए, क्योंकि बड़े संकेत हैं भारतीय अर्थव्यवस्था में स्टैगफ्लेशन बनने के, जिसमें स्टैग्नेशन और इन्फ्लेशन एक साथ होती है। तो अब आप आंकड़ा देखिए, आंकड़े में छः से सिक्स पॉइंट फोर से सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास की आर्थिक विकास दर प्रोजेक्ट की गई, लक्ष्य रखा गया, और महंगाई की दर 5.8 परसेंट से 5.6 से 5.7 परसेंट के आसपास है। यानी आरबीआई के आंकड़ों में, आरबीआई के अनुमानों में, आरबीआई के आकलनों में भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास दर भारत की, की महंगाई दर से ऊपर रहेगी, यानी ये स्टैगफ्लेशन की स्थिति नहीं होगी। शायद कोशिश इस बात की है कि आंकड़ों के जरिए यह व्यवस्था इस तरह से की जाए कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कहीं ऐसा ना हो कि महंगाई की दर विकास दर से ऊपर निकल जाए और ये स्टैगफ्लेशन की स्थिति आ जाए। तो फिलहाल अपने आंकड़ों के जरिए आरबीआई संकेत दे रहा है कि हाँ, आर्थिक विकास दर में गिरावट रहेगी, लेकिन उसके साथ महंगाई में भी कमी होने की उम्मीद है। अब ये महंगाई में कमी कितनी अस, आ, आ, असरदार साबित होगी, आ, क्या रिजर्व बैंक को अगले, अगली पॉलिसी में ब्याज दरें बढ़ाने की नौबत आ सकती है, क्योंकि अगर कीमतें बढ़ती हैं अब इन्फ्लेशन के आंकड़े पर हमारी नज़र रहेगी। लेकिन फिलहाल अगले साल की तस्वीर को थोड़ा सा मिला जुला दिखाकर ये कर और स्टैगफ्लेशन के संकेत से बचाने की कोशिश है। आर्थिक विकास दर में अगले साल नरमी रहेगी, इस बात का संकेत आरबीआई की पॉलिसी में तिमाही आधार पर जो आकलन है उसमें दिखाई देता है।
सर, अब बात रुपए की। रुपए का जो इंटरनेशनल सेटलमेंट है ये बड़ा चर्चा में बना हुआ है, सरकार ने राज्यसभा में भी बयान दिया, इस पर आरबीआई ने क्या कुछ कहा?
आरबीआई ने कहा कि आरबीआई अपने ने रुपए को लेकर प्रयास शुरू किए हैं, लेकिन इस पॉलिसी में स्पष्ट रूप से आरबीआई ने माना कि अभी फ़िलहाल रुपए के इंटरनेशनलाइजेशन को लेकर वॉल्यूम बहुत कम है। इंटरेस्ट तो दिखाए जा रहे हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ट्रेड को लेकर कई सारी दुविधाएं हैं जिन्हें भी दूर करने की ज़रूरत है। लेकिन सरकार ने रुपए में कारोबार को, आ, को अंतर्राष्ट्रीय कारोबार व्यापार को करने के लिए रास्ते खोलने शुरू कर दिए हैं।
सर, आखिरी टिप्पणी पॉलिसी की, अगर कुछ और कुछ खास बात है इन सब चीज़ों को छोड़ते हुए।
हाँ, और आरबीआई ने कि इस पॉलिसी में तीन चार महत्वपूर्ण पॉलिसी अनाउंसमेंट्स हैं, जैसे कि आरबीआई ने अपने पॉलिसी अनाउंसमेंट में ये कहा कि जो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट के रिफॉर्म्स हैं उनको थोड़ा डीपन करने की और सुरक्षा बढ़ाने की बात कही गई। यूपीआई को लेकर सबसे महत्वपूर्ण है कि अब जो बैंक जो बैंक क्रेडिट लाइन्स हैं उनको यूपीआई से जोड़ा जा रहा है, यानी अगर आपको कोई कर्ज मंजूर हो चुका है तो अब उसका भुगतान आपको यूपीआई के जरिए किया जा सकता है। अगर आपको बैंक ने किसी कर्ज में मंजूरी दे दी और सैंक्शन कर दिया गया है तो क्रेडिट लाइन यूपीआई से जुड़ जाएंगी। ये बड़ा रिफॉर्म है। अभी तक यूपीआई केवल पेमेंट में इस्तेमाल होता था आमतौर पर, पेमेंट से क्रेडिट की तरफ यूपीआई की यात्रा महत्वपूर्ण यात्रा है, यानी अब किसी के खाते में अब कर्ज की का भुगतान भी बैंक यूपीआई के जरिए कर सकेगा। इसके अलावा आरबीआई ने एक पोर्टल बनाने की बात कही है। उस पोर्टल में जितनी भी, जितना भी अनक्लेम्ड डिपॉजिट है, यानी ऐसा जमा जो बैंकों में पड़ा हुआ है जिसके बारे में किसी को पता नहीं, अगर आप उसे ढूंढना चाहते हैं तो एक वेब पोर्टल पर इसकी, इसकी जानकारी मिलेगी। आरबीआई ने एक ने लाइसेंसिंग के लिए, मंजूरियों के लिए भी एक सामूहिक पोर्टल बनाने के की व्यवस्था की बात कही और इसके अलावा कुछ और प्रूडेंशियल मेजर्स भी हैं।